हेलो स्टूडेंट्स, इस video में हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है स्पाइनल कॉर्ड ट्यूमर्स। तो जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड होती है, जो कि एक सीएनएस का पार्ट है, अगर स्पाइनल कॉर्ड में किसी तरह की कैंसरस ग्रोथ हो जाए जिस वजह से स्पाइनल कॉर्ड में ट्यूमर का फॉर्मेशन होने लग जाए, तो उस कंडीशन को क्या बोलेंगे, स्पाइनल कॉर्ड ट्यूमर्स। अब जो यहाँ पे ट्यूमर फॉर्म होते हैं वो benign भी हो सकते हैं और malignant भी हो सकते हैं। मींस वो ट्यूमर एक ही जगह पे प्रेजेंट रह सकते हैं जिसको तो बोलेंगे benign, और अगर वो ट्यूमर एक जगह से दूसरी जगह पे स्प्रेड होने लग जाए तो उसको क्या बोलेंगे, malignant. ओके, नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे आता है कि if the tumour presses against the spinal cord और nerve roots, urgent medical attention is needed. जैसा आपको पता है कि जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड होती है उस स्पाइनल कॉर्ड से कुछ नर्व्स एराइज होती है जो हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स को नर्व सप्लाई करती है। तो अगर यहाँ पे जो ट्यूमर फॉर्म हुआ है वो ट्यूमर क्या करे, इन स्पाइनल नर्व्स को या इनके नर्व रूट्स को कंप्रेस करने लग जाए या दबाने लग जाए, तो ऐसी कंडीशन में अर्जेंट ट्रीटमेंट करना ज़रूरी है। और क्यों करना ज़रूरी है, अगर टाइमली इसका ट्रीटमेंट नहीं किया जाए या ट्यूमर को रिमूव नहीं किया जाए तो पर्सन में पैरालिसिस भी हो सकता है। ओके, तो ये बात हो गई जनरल इंट्रोडक्शन की। नेक्स्ट वन, अब इसके बाद बात आती है इसके Types की। तो इसमें फर्स्ट टाइप है इंट्रामेडुलरी ट्यूमर्स। इंट्रामेडुलरी ट्यूमर्स क्या होते हैं कि जो स्पाइनल कॉर्ड है उसकी जो नर्व्स है उसके अंदर अगर ट्यूमर का फॉर्म हो रहा है, Cancer हो रहा है, तो उसको क्या बोलेंगे, इंट्रामेडुलरी ट्यूमर्स। अब जो इस तरह के ट्यूमर्स होते हैं ये डिफरेंट Types के देखने को मिलते हैं, बट इसमें जो मोस्ट कॉमन केसेस देखने को मिलते हैं वो दो Types के होते हैं। एक तो है एस्ट्रोसाइटोमास, एक दूसरा होता है एपेंडायोमास। तो जो एस्ट्रोसाइटोमास है ये तो किस में देखने को मिलता है, जो एस्ट्रोसाइट्स होती है, ये एक तरह की ग्लायल सेल्स होती हैं जिनमें अगर Cancer या ट्यूमर फॉर्म हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे, इंट्रामेडुलरी ट्यूमर्स। दूसरा जो एपेंडायोमास है ये किस में देखने को मिलता है, जो एपेंडाइमल सेल्स होती हैं ये भी एक तरह की ग्लायल सेल्स होती है, और अगर उसमें भी ट्यूमर हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे, इंट्रामेडुलरी ट्यूमर। तो इंट्रामेडुलरी ट्यूमर कहाँ देखने को मिलता है, जो स्पाइनल कॉर्ड की नर्व्स है उसके अंदर। ओके, सेकंड टाइप आता है यहाँ पे इंट्राड्यूरल एक्स्ट्रामेडुलरी ट्यूमर। ये कहाँ देखने को मिलता है, start inside the covering of spinal cord but outside the cord itself. इस तरह के जो ट्यूमर होते हैं वो कहाँ बनते हैं, जो आप स्पाइनल कॉर्ड होती है इसकी जो कवरिंग होती है जिसको हम मेनिंजेस बोलते हैं, तो इस तरह के ट्यूमर जो ये मेनिंजेस या कवरिंग है इसके अंदर बनते हैं, बट इस ये जो स्पाइनल कॉर्ड है इसके बाहर की तरफ।
समझ में आया आपको? जो मेनिनजेज है इसके तो अंदर की तरफ बनते हैं, बट जो स्पाइनल कॉर्ड है इसके बाहर की तरफ, इसलिए इसको क्या बोला गया है? इंट्राड्यूरल और एक्स्ट्रा मेडुलरी। मीन्स जो स्पाइनल कॉर्ड है इसके बाहर और जो मेनिनजेज है उसके अंदर। ओके, अब इस तरह के जो ट्यूमर होते हैं इसमें भी डिफरेंट टाइप होते हैं, बट जो मोस्ट कॉमन केसेस देखने को मिलते हैं वो दो टाइप के होते हैं, लाइक मेनिनजायोमास और दूसरा है श्वानोमास। मेनिनजायोमास जो ट्यूमर होते हैं ये किस में बनते हैं? जो मेनिनजेज लेयर होती है उसमें अगर ट्यूमर फॉर्म हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे? मेनिनजायोमास। दूसरा है श्वानोमास, ये किस में बनते हैं? जो श्वान सेल्स होती हैं उनके अंदर। ओके, नेक्स्ट इसमें टाइप आता है एक्स्ट्रा ड्यूरल स्पाइनल ट्यूमर्स। ये कहाँ फॉर्म होते हैं? Some tumours in start in the bones of the spine. जो बोन्स होती हैं मीन्स जो वर्टिब्रल कॉलम होता है जो स्पाइनल कॉर्ड को कवर करके रखता है, तो ये जो वर्टिब्रल कॉलम है इसकी जो बोन्स है इनके अंदर अगर ट्यूमर बन रहा है, Cancer बन रहा है, तो उसको क्या बोलेंगे? एक्स्ट्रा ड्यूरल स्पाइनल ट्यूमर। समझ में आ गया? अब जो एक्स्ट्रा ड्यूरल स्पाइनल ट्यूमर्स है इनको प्राइमरी बोन ट्यूमर्स भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनकी खुद की बोन्स में ही ट्यूमर फॉर्म हो रहा है। ओके, अब इसमें भी कुछ डिफरेंट टाइप्स देखने को मिलते हैं, बट इसमें मोस्ट कॉमन जो देखने को मिलते हैं वो तीन टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट वन तो है ओस्टियोसार्कोमास। जो ओस्टियोसार्कोमास जो ट्यूमर है ये किस में देखने को मिलता है? जो बोन प्रोड्यूसिंग सेल्स होती हैं, जो बोन का फॉर्मेशन करती है सेल्स, उनमें अगर ट्यूमर हो रहा है तो उसको बोलेंगे ओस्टियोसार्कोमास। दूसरी होती है कोंड्रोसार्कोमास, जो कोंड्रोसाइट्स होती है, जो किसका फॉर्मेशन करती है? कार्टिलेजेस का। जो कार्टिलेज फॉर्म करती है सेल्स, उनमें अगर Cancer हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे? कोंड्रोसार्कोमास। थर्ड वन आता है फाइब्रोसार्कोमास, जो फाइब्रोसाइट्स होती है, जो फाइब्रोसाइट सेल्स होती हैं ये फाइब्रस टिश्यू का फॉर्म करती है। लाइक जो टेंडन्स होते हैं, टेंडन्स के बारे में आपको पता होगा ये क्या करते हैं, मसल्स को बोन से जोड़ने का काम करते हैं। ओके, तो ये जो फाइब्रोसाइट्स है या जो टेंडन्स फॉर्मिंग सेल्स हैं उनमें अगर ट्यूमर हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे? फाइब्रोसार्कोमास। और ये जो डिफरेंट टाइप्स के जो तीन टाइप्स की ये जो Cancer हैं ये कौन से होते हैं? एक्स्ट्रा ड्यूरल होते हैं, मीन्स जो वर्टिब्रल कॉलम है या जो बोन्स है स्पाइनल कॉर्ड की उनमें ट्यूमर फॉर्म हो जाते हैं। ओके, फोर्थ टाइप आता है यहाँ पे सेकेंडरी बोन Cancer. ये क्या होता है? Some cancers can spread into the bones of spine, यानी वर्टिब्रल कॉलम में कहाँ से आ रहे हैं? From elsewhere in the body तो इसका मतलब क्या है, सेकेंडरी बोन ट्यूमर क्या होते हैं कि जो वर्टिब्रल कॉलम है या जो बोन्स है स्पाइन की, इसके अंदर अगर ट्यूमर का फॉर्म हो रहा है और ट्यूमर या Cancer कहाँ से आ रहा है, बॉडी के अदर पार्ट से आ रहा है, तो उसको क्या बोलेंगे, सेकेंडरी बोन Cancer. ठीक है, तो अब यहाँ पे जो ट्यूमर या जो Cancer है वो यहाँ पे स्प्रेड कहाँ कहाँ से हो सकता है, कौन से बॉडी पार्ट से हो सकता है, लाइक लंग्स से हो सकता है, ब्रेस्ट से हो सकता है या प्रोस्टेट ग्लैंड से भी हो सकता है। तो ये कुछ बॉडी के पार्ट्स होते हैं जहाँ से जो वर्टिब्रल कॉलम है उसमें ट्यूमर स्प्रेड हो सकता है। ओके, तो ये चार टाइप होगा डिफरेंट टाइप्स जिसमें स्पाइनल कॉर्ड में ट्यूमर देखने को मिल सकता है। I hope आपको ये डिफरेंट टाइप समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट वन, अब अपन बात करते हैं इसके कॉजेज और रिस्क फैक्टर्स की। तो जो एग्जैक्ट कॉज है Spinal Cord Tumor की वो अननोन है, बट यहाँ पे एक लिंक प्रेजेंट रहता है जेनेटिक फैक्टर्स से। जो जेनेटिक फैक्टर्स होते हैं मीन्स जो जीन्स होते हैं, मतलब पर्सन की फैमिली में किसी को पहले अगर ये प्रॉब्लम प्रेजेंट थी तो हो सकता है कि आने वाली जनरेशन में भी वो जीन्स क्या करें, ये ट्यूमर फॉर्म कर दें। ओके, तो ये एक लिंक हो सकता है। नेक्स्ट वन, अब यहाँ पे बात आती है इसकी क्लिनिकल फीचर्स की। तो अब यहाँ पे जो भी आप क्लिनिकल फीचर्स देखोगे वो प्रॉब्लम्स रहेगी नर्व से रिलेटेड। अगर नर्व्स में कंप्रेशन हो तो कंप्रेशन होने की वजह से उनके फंक्शन भी अफेक्टेड होते हैं। ओके, तो इसमें फर्स्ट जो सिम्टम है वो है back and neck pain that progressively worsen. Means जो पर्सन में ट्यूमर रहेंगे स्पाइनल कॉर्ड में, उसमें एक लक्षण देखने को मिलेगा, उनकी बैक और नेक में बहुत ज़्यादा पेन रहेगा जो टाइम के साथ धीरे धीरे वर्सन होता रहेगा, मीन्स बढ़ता जाएगा। ओके, नेक्स्ट आएगा यहाँ पे symptom numbness, tingling and weakness और पैरालिसिस। मीन्स पर्सन में जो है नमनेस और टिंगलिंग जो है प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, मीन्स सुनसुनाहट सी रहेगी। दूसरा यहाँ पे मसल वीकनेस भी रहेगी और पैरालिसिस की प्रॉब्लम भी हो सकती है। ओके, नेक्स्ट सिम्टम यहाँ पे रहेगा डिक्रीज सेंसेशन। मीन पर्सन के जो बॉडी के जो सेंसेशन है वो क्या हो जाएंगे, डिक्रीज हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। नेक्स्ट वन यहाँ पे इरेक्टाइल डिसफंक्शन भी हो सकता है, मीन्स जो इरेक्शन रहता है पेनिस में वो भी कम हो जाएगा या बिल्कुल भी नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट वन प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिलेगी लॉस ऑफ ब्लैडर और बाउल कंट्रोल। पर्सन का जो यूरिनरी ब्लैडर है और जो बाउल है उस पर बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं रहेगा। नेक्स्ट वन यहाँ पे पर्सन को वॉकिंग में भी डिफिकल्टी हो सकती है अगर मस्कुलर कंट्रोल लॉस हो जाए। ओके, नेक्स्ट वन यहाँ पे मसल स्पाज्म भी हो सकता है। नेक्स्ट वन यहाँ पे प्रेशर रहेगा, कहाँ रहेगा, स्पाइनल कॉर्ड में। और अगर स्पाइनल कॉर्ड में प्रेशर रहे और कहाँ रहे, जो ब्लड सप्लाई है, मतलब जो स्पाइनल कॉर्ड है उसको जो ब्लड जो ब्लड आर्टरीज या जो ब्लड वेसल्स है वो जो ब्लड सप्लाई करती हैं, तो अगर यहाँ पे जो ट्यूमर फॉर्म हुआ है वो इन ब्लड आर्टरीज को अगर कंप्रेस करने लग जाए, इन पर प्रेशर डालने लग जाए, जिस वजह से क्या होगा कि स्पाइनल कॉर्ड के जो टिश्यूज़ है उनको ब्लड नहीं मिल पाएगा, जिस वजह से बॉडी ये जो स्पाइनल टिश्यूज़ है इनकी डेथ भी हो सकती है। ओके, तो ये भी एक प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिल सकती है। तो ये तो बात हो गई क्लिनिकल फीचर्स की। नेक्स्ट वन यहाँ पे बात आती है डायग्नोसिस की। तो इसमें सबसे पहले पर्सन की हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे, like present, past, medical and family history. उसके बाद पर्सन का फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे, हेड टू टो एग्जामिनेशन करेंगे और जो भी डाटा है उसको गैदर करेंगे। उसके बाद सीटी स्कैन और एमआरआई भी कर सकते हैं, जो कि एक इमेजिंग टेक्निक है। नेक्स्ट वन यहाँ पे इलेक्ट्रो एनसेफेलोग्राम भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, जिसमें क्या होता है ब्रेन की जो भी इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है उसको कैप्चर कर लेते हैं, जिससे जो है एबनॉर्मलिटी को फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट वन यहाँ पे बायोप्सी कर सकते हैं। बायोप्सी में क्या करते हैं कि जो टिश्यूज़ है, जो फ्लूइड है सीएसएफ वगैरह या जो स्पाइनल कॉर्ड के जो टिश्यूज़ वगैरह हैं उनको रिमूव कर लिया जाता है और उन सैंपल्स को क्या करते हैं, एसेस करते हैं। और एसेस क्यों करते हैं, ट्यूमर का पता लगाने के लिए कौन से टाइप का ट्यूमर प्रेजेंट है और कौन सा टाइप का ट्यूमर है वो कैसे पता लगाते हैं, बायोप्सी से। ओके, नेक्स्ट वन अब बात करते हैं इसके बाद इसके ट्रीटमेंट की। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट है कि जो ट्रीटमेंट का गोल होता है वो उसका गोल क्या होता है कि जो यहाँ पे नर्व डैमेज होने के चांस है उसको कम किया जा सके या रोका जा सके। ठीक है, तो यहाँ पे जो ट्यूमर हो गया है उसकी वजह से जो नर्व कंप्रेशन हो रहा है, नर्व डैमेज हो रहा है, उसको कम किया जा सके या रोका जा सके, यही ट्रीटमेंट का गोल होता है। ओके, तो इसके लिए जो भी ऑप्शन होते हैं उसमें सबसे प्रायर ऑप्शन होता है सर्जरी। सर्जरी में क्या करते हैं कि जो भी ट्यूमर प्रेजेंट रहता है उसको रिमूव कर लिया जाता है। दूसरा यहाँ पे एक और बात का ध्यान ये रखा जाता है कि जो स्पाइनल कॉर्ड है या जो वर्टिब्रा है उसको कम से कम जो है नुकसान पहुँचे और इसके साथ साथ जो भी ट्यूमर वहाँ पे प्रेजेंट है उसको रिमूव कर लिया जाए, यही सर्जरी का गोल होता है। ओके, अब इसमें एक सर्जरी की जाती है जिसको बोलते हैं डीकम्प्रेसिव लेमिनेक्टमी। इस सर्जरी में करती क्या है वो मैं आपको डायग्राम के थ्रू बता देता हूँ कि ये जो आ, मतलब वर्टिब्रा होती है, इस तरह की वर्टिब्रा का जो है स्ट्रक्चर रहती है। ये मैं आपको अपर पोर्शन बता रहा हूँ, इस तरह से रहता है और बीच में जो होल रहता है उसमें स्पाइनल कॉर्ड प्रेजेंट रहती है। ये तो एंटीरियर पार्ट है और ये वाला पोस्टीरियर पार्ट है। तो यहाँ पे जो आप ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं, इस तरह का ये उभार देख रहे हैं, इसको बोलते हैं लेमिना। तो लेमिनेक्टमी में करते क्या है, इस लेमिना पार्ट को रिमूव कर देते हैं। अब इसको रिमूव करने से होता क्या है कि जो स्पाइनल कॉर्ड पे जो प्रेशर पड़ रहा था, जो कंप्रेशन हो रहा था, वो क्या हो जाता है, रिलीव हो जाता है। यहाँ से इसको हटाते ही जो भी प्रेशर है वो रिलीव हो जाता है। दूसरा, इसको हटाने के बाद अगर यहाँ पे कोई ट्यूमर प्रेजेंट है स्पाइनल कॉर्ड में तो उसको भी रिमूव कर सकते हैं। तो आपको ये समझ में आ गया इस सर्जरी के बारे में। ओके, तो ये तो बात हो गई सर्जरी की। नेक्स्ट वन यहाँ पे आता है रेडियोथेरेपी। रेडियोथेरेपी में करते क्या है कि जो रेज होती है, जो किरणें होती है, रेडिएशन होती है, उसको बॉडी पे एक्सपोज किया जाता है। तो जो रेडियोथेरेपी होती है ये दो टाइप की होती है, एक्सटर्नल भी होती है और इंटरनल भी होती है। बट जो स्पाइनल कॉर्ड ट्यूमर्स होते हैं इसमें एक्सटर्नल रेडिएशन थेरेपी दी जाती है, जिससे किया क्या, इससे होता क्या है, इससे जो भी कैंसर सेल्स होती हैं वो किल हो जाती है। ओके, नेक्स्ट वन आती है इसके बाद कीमोथेरेपी। जो कीमोथेरेपी होती है इसमें कुछ कैंसर ड्रग्स आती हैं, जो ड्रग्स क्या करती हैं, कैंसर सेल्स को किल करने का काम करती है। बट जो स्पाइनल कॉर्ड ट्यूमर्स होते हैं इनमें कीमोथेरेपी जो है रेयर केसेस में या ओकेशनली ही यूज़ की जाती है। मीन्स कुछ टाइप के कैंस जो ट्यूमर्स होते हैं स्पाइनल कॉर्ड में उनमें ही कीमोथेरेपी यूज़ की जाती है, सभी ट्यूमर्स में यूज़ नहीं करते हैं। ओके, लास्ट इसमें आते हैं स्टेरॉइड थेरेपी। मींस कुछ ऐसी ड्रग्स होती है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, ये क्या करती हैं कि अगर स्पाइनल कॉर्ड में किसी तरह की स्वेलिंग हो रखी है, इन्फ्लामेशन हो रखा है, तो उनको रिलीव करने का काम करती है स्टेरॉइड ड्रग्स। तो ये बात हो गई इसके मैनेजमेंट की और ये टॉपिक भी कंप्लीट हो गया। अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लीजिए। Thank you.